पितंपूर ओद्यकी खेतर में मल्टी मॉडल पार्क के लिए जमीन अधिकरण की कारेवाई के नोटीस विश्ले दिनों किसानों के मिलने के बाद आज खेडा जमोदी सही चार गाओं के किसानों के अधिकरण के खिलाब अनुविभागी अधिकारी पितंपूर से मिलने कारल नहीं देना चाहते वह अनुविभागी अधिकारी रोष्णी पटेदार ने बताया कि चार गाओं के किसानों के बच्चों को कारखानों नोक्री दी जाए उस मामले में हम सर्वे करवाने का सोच रहें इसके बात पाता सदस्यों के साथ चर्चा कर संभव हो सके लोगों को रोजगार की उपलोद कराने का पर्यास करेंगे पिधम पूर्च संजय संगरा की रिपोर्ट कि बताया आप सब किसान एकटा होके हमारी जमीन की 2722 को नोटिस मेरा हमको कि आपकी जमीन अधिकरत हो रही है वह ठीक है लेकिन जमीन का मौजा हमको सही नहीं मिलते है जो हमको किसान अपने जमीन देने के लिए इच्छुक नहीं है वह इसलिए है कि साशन द्वारा जो गाइडलाई ने पिछले कहीं सालों से करीब करीब 2015 के बाद आस तक इन गाओं की गाइडलाई नहीं बढ़ाई गई है साथ इसाथ कहीं वर्षों से पहले से भी 20 से 25 सालों से कहीं जमीन अधिकरीट पड़ी वी और कवक्यों का इस तक साशन नहीं किया है आज किसान इस बात को लेकर के मानिया अनुभागे अधिकारी मौज़ा एक्वित्रंपूर के पास आये थे और उनकी मांग है कि जो वर्तमान में आज यहां जमीनों का रेट है करीब चार से पांच करोड रूपे हेक्टर उसमान से मौज़ा दिया जाए तो वे अपने जम कर रहा है मल्टी मौडल लॉजिस्टिक पार्क के लिए ग्राम खेडा कोलिया जामुदी सागुर में जमीन का अधिगरंड किया जा रहा है अधिगरंड के रिए धारा ग्यारा का विजट नोटिफिकेशन हो चुका है किसानों के आपत्य थी कि गाइडलाइन की जो वेल्य में पेच्टी देखते हैं मैडव उनका ये भी कहना तक किसानों की जमीन लेने के बाद में रस्टीज के अंदर उनके किसानों के बच्चों को नहीं लिया जाता है काम पे तो इस पर क्या विचार किया आपने इसका हम एक सर्वे करांगे अध्यन करेंगे और कोशिश करें पिता कि विचारी आपका नाम पर रोशने पर दोर एक अध्यन करें पर इस पर देख रहे हैं हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब परे और पास में लगे टेल आइपोन को दबाना बिलकुल भीना बुले